नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज छियालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में अपना खुद का कार्य करते थे, अभी फिर एक नए सेटअप की तरफ ध्यान दिए हैं। पहले इनका प्रॉपर्टी डीलिंग का कार्य था, कमाया ठीक ठाक पैसा कमाया, तो आगे के विषय में जानना चाहते हैं कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, हथेली पर क्या कुछ कैसी अवस्था है और क्या-क्या पॉजिटिविटी और क्या-क्या नेगेटिविटी आपको हमारे हाथ से दिख रहा है, उन सारे विषय पर इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को बड़ी गहराई और बड़ी स्पष्टता के साथ समझाने का भी प्रयास करेंगे। तो वीडियो बहुत एक्सपेक्ट से महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की वीडियो में ना कुछ ऐसी बातें हम करने वाले हैं जो जातक की ज़िंदगी देखते देखते बदल देती है। बस ज़रूरत है अपने ऊपर भरोसा रखने का, अपने भाग्य के ऊपर भरोसा रखने का। आपकी ज़िंदगी अचानक से बदल जाती है ऐसे योग रहने के बाद। तो आज की वीडियो खासा महत्वपूर्ण है। अब ऐसी क्या योग हाथ पर होना चाहिए, ऐसा क्या अवस्था हाथ पर होना चाहिए, तो अपनी अपनी हथेली खोल लीजिए। इतना क्लोजअप पिक मैंने मंगाया है, सारी रेखाएँ क्लियर हैं। एक एक करके पॉजिटिव संदर्भ पर बात करेंगे। बस एक बात ध्यान में रखिए, जितनी ज़्यादा पॉजिटिविटी आपके हाथ पर होगी उतने ज़्यादा तरक्की करेंगे आप अपनी ज़िंदगी पर, उतने बड़े व्यक्ति के रूप में आप देखे जाएंगे, बड़े व्यक्ति के नाम से जाने जाएंगे, क्योंकि आपके हाथ पर पॉजिटिविटी जितनी ज़्यादा हो आपकी ज़िंदगी पर ग्रोथ उतना ज़्यादा होता है। तो एक एक करके पॉजिटिव चीज़ को समझेंगे, फिर इनके नेगेटिव चीज़ को भी देखेंगे। तो पॉजिटिविटी में मुझे सबसे पहले क्या दिखी, सबसे पहला चीज़ मुझे दिखा सूर्य पर्वत के आसपास कुछ अद्भुत अवस्थाएं, सूर्य पर्वत के आसपास कुछ बेहतरीन सी अवस्थाएं। अब देखो क्या है वो, एक बढ़िया सूर्य रेखा ये वाली देखो, लाइंस को भी मैं इंडिकेट कर देता हूं कौन सी पॉजिटिव रेखा है कौन सी नेगेटिव रेखा है। उसके बाद मैं जब पार्टिकुलरली प्लैनेट्स पर विचार करूंगा, लाइंस पर विचार करूंगा, तो उसको बड़ी गहराई के साथ आपको बताऊंगा, तो वीडियो में बने रहे। तो एक बहुत शानदार दिख रही है सूर्य रेखा जो कि बहुत शानदार है। यहाँ से भी सूर्य रेखा देखो बहुत बढ़िया है। और इसी सूर्य रेखा पर कुछ आपके ट्रायंगल नुमा आकृति और यहीं पर से कुछ एक स्क्वायर जैसी आकृति भी बन रही है। उसके बाद भी आगे सूर्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त है। यहाँ से भी सूर्य रेखा देखो बहुत कमाल है, बेमिसाल है। यहाँ से भी देखो सूर्य रेखा बहुत बढ़िया, ये भी सूर्य रेखा देखो, ब्रांचेस अच्छे हैं, मतलब जातक गुणी होते हैं, नो डाउट जातक के अंदर टैलेंट जरूर होता है, बढ़िया सूर्य रेखा है। उसके बाद अगर मैं दिखाऊं तो यहाँ से भी दिख रही है सूर्य रेखा, ये वाली देखो। तो सूर्य पर्वत पर कुछ अद्भुत अवस्थाएं, दो दो त्रिभुजनुमा आकृति, जो कि इस जातक के जिंदगी पर प्रॉपर्टी को, प्रॉपर्टी के सुख को देने में काफी ज्यादा कारगर।
उसके बाद अगर मैं दिखाऊं तो बढ़िया भाग्य रेखा ये वाली देखो, पॉजिटिविटी है, एक त्रिशूल जैसी आकृति का फॉर्मेशन कर रही है आपकी भाग्य रेखा। उसके बाद देखो तो भाग्य रेखा के साथ कुछ जैसी फिश जैसी आकृति दिख रही है यहाँ पर से, लेकिन प्रॉपर अभी बनी नहीं है। ये अगर प्रॉपर बन जाए, एकदम ऐसे करके ये बन जाए, फिर तो मज़ा ही मज़ा है। बीच में थोड़ा सा गैप है यहाँ पर से, बाकी ये अवस्था अगर बन जाए तो फिर बल्ले बल्ले है, फिर तो ज़िंदगी पर धनागमन गजब का होता है। लेकिन आसार है कि ये बन सकते हैं। आगे भी देखो बढ़िया भाग्य रेखा है, तो भाग्य रेखा के रिगार्डिंग कोई विशेष समस्याएं नहीं है, बहुत ज़बरदस्ती दिख रही है भाग्य रेखा। तो सारे भाग्य रेखा के महत्व को बताया जाएगा। यहाँ से भी देखो कुछ अवस्थाएं सी बन रही है, जैसे ये देखो स्क्वायर जैसा आकृति जो कि बहुत बढ़िया है। यहाँ से 36 वर्ष के बाद से भी स्क्वायर बहुत गजब का बना है। और आगे भी ये सब ब्रांचेस भाग्य रेखा के, कुछ सूर्य रेखा के, और जीवन के लास्ट में भी कोई ट्रायंगल, कोई स्क्वायर जैसी आकृति दिखी। और जब मैं स्क्वायर को बड़े गौर से देख रहा हूँ तो लाइन ऑफ एजुकेशन के साथ ये बन रही है, इसके मतलब को भी बताया जाएगा। बस तो बने रहिए वीडियो में। पॉजिटिविटी देखिए कितनी ज़्यादा है इनके हाथ पर। उसके बाद देखिए तो बहुत ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा, यहाँ से भी भाग्य रेखा बन रही है, बहुत शानदार। और ये एक बहुत बढ़िया बुद्ध रेखा जो कि थोड़ी विजिबिलिटी इसमें कम है, अगर कुछ रेमेडी किया जाए तो ये भी विजिबल हो जाएगा, फिर करोड़पति अरबोपति बनाने में पूरा पूरा कारगर रहेगा। तो बहुत शानदार बुद्ध रेखा आपके हाथ पर बन रही है। यहाँ पर से क्लियर कट देखिए, एक बहुत स्पेशल साइन आपको दिखाने वाला हूँ। एक आपकी बुद्ध रेखा के साथ ना कुछ स्टार जैसी आकृति दिख रही है मुझे यहाँ पर, स्ट्रांग स्टार, जो कि ये बुद्ध रेखा यहाँ से चल के आई है, इसी के साथ बनी है और आगे भी बढ़ रही है। अब इस लाइन में विजिबिलिटी होना बहुत ज़रूरी है। लाइंस आपको उसके अकॉर्डिंग तभी अच्छा फल दे सकते हैं जब उस पर विजिबिलिटी हो, मतलब वो दिखे आपको। तो यहाँ पर से ये बन रही है, अब इसके बाद इसमें स्ट्रेंथ आएगा, ये ज़्यादा विजिबल होगी तो ज़्यादा अच्छा फल देगा। यहाँ से भी देखो सूर्य रेखा के ब्रांचेस हैं। उसके बाद अगर मैं देख रहा हूँ तो बुध सूर्य पर भी एक त्रिभुज, एक चतुर्भुज नुमा आकृति है, बाकी ये सब खड़ी रेखा है, ये सब भी खड़ी रेखा है जो कि बहुत ज़बरदस्त है, पॉजिटिविटी है। अब और पॉजिटिविटी मैं इनके हाथ से दिखा दूँ तो इनके जीवन रेखा पर प्रोग्रेस लाइन बढ़िया बनी हुई है, जो जिंदगी पर समय समय पर तरक्की को इंडिकेट करती है, बढ़िया तरक्की बताती है। और कुछ मंगल रेखा बड़ी अद्भुत सी आपके हाथ पर मुझे दिख रही है। उसके बाद और पॉजिटिविटी में दिखाऊं तो पॉजिटिविटी में देखो तो बढ़िया स्क्वायर साइन बृहस्पति पर। तो इतना ज़्यादा पॉजिटिविटी किसी भी व्यक्ति के हाथ पर रहे तो ज़िंदगी पर सफलता मिलना तय है। तो जितनी ज़्यादा पॉजिटिविटी उतना ज़्यादा सफल होते हैं ऐसे व्यक्ति। तो ये तो लाइंस के बस में पॉजिटिविटी थी। तो बहुत से लोगों के जहन में ये बात चल रहा होगा, गुरुजी इतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी थी हाथ पर, फिर भी ये अभी अरबपति क्यों नहीं आप इनको बोल रहे हैं, ये अरबपति क्यों नहीं बन पाए, इतने स्क्वायर्स हैं, इतनी फिशनुमा आकृति है, भाग्य रेखा बड़ी अच्छी है, बुद्ध रेखा आप जैसा बता रहे हैं बहुत अच्छी दिख रही है और दिख भी रही है कहीं ना कहीं, स्टार नुमा आकृति बुद्ध रेखा के साथ है। तो ये बड़ा अच्छा प्रश्न होगा अगर आपके जहन में ये बात चल रहा होगा तो। तो देखिए, मैं प्रायः अपने वीडियोस में बताया करता हूँ कि पॉजिटिविटी होना हाथ पर बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन जितनी ज़्यादा पॉजिटिविटी उतनी अच्छी बात है, लेकिन अगर पॉजिटिविटी के साथ साथ आपके हाथ पर उतनी ही नेगेटिविटी हो जाए तो फिर दिक्कत है।
या फिर लाइंस बड़े अच्छे दिख रहे होंगे, लेकिन लाइंस में स्ट्रेंथ ना हो तो दिक्कत है। तो अभी मैं आपके सारे डाउट्स को क्लियर करना चाहूँगा, जितने भी आपके मन में डाउट्स चल रहे होंगे, तो इनकी नेगेटिव चीज़ को दिखा के, क्योंकि नेगेटिविटी भी इनके हाथ पर है, जो शायद आपने नोटिस किया हो अथवा ना किया, ना भी किया हो, तो मैं उसको बताने का और समझाने का प्रयास करूंगा। अब देखिए, बहुत ही अच्छी रेखाएं हैं, बहुत ही अच्छी अवस्थाएं हैं, लेकिन जो रेखा धन देने वाली होती है ना, जिसको कहते हैं बुद्ध रेखा, बिजनेस की रेखा, वो इनके हाथ पर वो भी है, लेकिन ये लाइन देखो कितनी कम मोटाई की है, मतलब एकदम लग रहा होगा अभी ये बन रही है, ऐसे लग रहा होगा। और ये लाइन देखो कितना मोटा है, जब ये लाइंस इतनी मोटी हो जाएगी फिर इसके अच्छे फल आते हैं, अदरवाइज इसके अच्छे फल नहीं आते। बस एक होप है कि लाइन बनी है तो इसमें ताकत भी जरूर आ जाएगा, और इसमें ताकत प्रदान करने के लिए चूंकि आपका प्लेटफॉर्म बना हुआ है तो कुछ रेमेडी आप कर सकते हैं, वो मैं पर्सनली इनको बता दूंगा। तो पहले नेगेटिविटी ये दिख गई कि बुद्ध रेखा बड़ी अच्छी है लेकिन इसमें स्ट्रेंथ कम है, तो धन हानि के योग को भी ये बताता है, या फिर जितना जातक उम्मीद करते हैं पैसा उतना आ नहीं पाता है, तो जब उतना पैसा आ नहीं पाता है तो फिर आप उस लेवल के अमीर नहीं बन सकते। लेकिन एक होप जरूर है, पॉजिटिविटी थी कि आगे चल के स्ट्रेंथ वरी अगर होती है तो जातक बहुत पैसा कमा सकते हैं। और यही पर देख लो बुद्ध रेखा कुछ कुछ इनकी स्ट्रेंथ में कमजोर है, तो ये भी एक महत्वपूर्ण रीजन बन गया जातक की जिंदगी पर बहुत ज्यादा पैसा ना आने का। अब हम आगे चलते हैं थोड़ा। जब भी हम आगे चल रहे हैं ना तो इनकी जीवन रेखा पर मुझे प्रोग्रेस लाइन तो दिख रही है, बहुत बढ़िया दिख रही है। देखो प्रगति के योग लाइफ लाइन पर कंटिन्यू बने हुए हैं। तो लोग बोलेंगे गुरुजी जब प्रगति का योग हथेली पर परस्पर बने हुए हैं तो जिंदगी पर प्रगति क्यों नहीं है, जिंदगी पर उस लेवल की प्रगति क्यों नहीं है? चलो प्रगति तो इनकी है, लेकिन उस लेवल की प्रगति क्यों नहीं है, इसका क्या रीजन है, इसका क्या मेन रीजन है, ये आपके जहन में चल सकता है। तो आपने सिर्फ जीवन रेखा पर प्रगति के योग को ही देखा, आपने कुछ और नहीं देखा जो आपको देखना चाहिए था। आपने इनके जीवन रेखा पर राहु रेखा नहीं देखा, जो कि इनके जीवन रेखा पर परस्पर राहु रेखा है, जो कि एक तरफ से कामयाबी दूसरी तरफ से ऑब्स्टेकल, और कभी कभार तो ऑब्स्टेकल ही रहती है। तो ये प्रगति के योग जो थे ये इनके बचावकारी रेखा के रूप से कार्य कर रही है। जो मेन स्ट्रेस की रेखा है, तनाव की रेखा है, जिंदगी पर परेशानी की रेखा है, वो इनके हाथ पर अवस्थित है, और मैं तो देख रहा हूं आगे तक भी अवस्थित है। तो इसके लिए भी आपको उपाय करना है, क्योंकि जब हम अपनी नेगेटिविटी को खत्म करते हैं तभी जिंदगी पर पॉजिटिविटी इंप्रूव होती है, और जिंदगी पर उस पॉजिटिविटी का ज़्यादा अच्छा फल आ पाता है। तो नेगेटिविटी आपको दिख गई, राहु रेखा परस्पर थी, जो कि इंसान एक स्टेप आगे बढ़ता होगा तो एक स्टेप पीछे भी चला जाता होगा, कभी-कभी तो एक स्टेप आगे बढ़ता होगा, दो स्टेप पीछे चला जाता होगा। इसका फलस्वरूप इनके जिंदगी पर अगर दस रुपये इन्होंने कमाया तो बीस रुपये का लॉस हो गया, बीस कमाया तो चालीस का लॉस हो गया, तो फिर वो बैलेंस हो जाता होगा। ज़्यादा बहुत ज़्यादा पैसा सेव नहीं कर पाते होंगे, कुछ लॉसेस के योग थे, परस्पर मानसिक तनाव के योग थे, राहु रेखा हेल्थ की हल्की प्रॉब्लम्स, पारिवारिक समस्याएं, मानसिक तनाव, जातक के दोस्त मित्र उनको धोखा देते हैं, इवन जातक के अपने उनको धोखा देते हैं।
तो ये परस्पर तनाव की रेखा आपके हथेली पर अवस्थित थी, जो कि प्रोग्रेस लाइन का भी एनर्जी को कम कर रही थी और उसके भी इफेक्ट को कम कर रही थी आपकी ज़िंदगी पर, जो तरक्की के एवज में देखी जाती है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण रीज़न रहा है इनके केस में तरक्की बहुत ज़्यादा ना कर पाने का। जितना ये एक्सपेक्ट कर रहे थे, जितना ज़्यादा इनका हथेली एक्सपेक्ट कर रहा था करोड़पति अरबपति। लेकिन आप कभी भी हारिए मत। ये वीडियो का टाइटल ही है कि आप अपने ऊपर भरोसा रखो, भाग्य के ऊपर भरोसा रखो, आप जिंदगी पर कभी भी सफल हो सकते हैं। क्योंकि आगे भी आपकी भाग्य रेखा बहुत जबरदस्त है, अगर आपने कुछ सटीक उपाय किया इसको ठीक करने के लिए, सही डायरेक्शन में आप चले तो आप जिंदगी पर आगे बढ़ सकते हैं और बहुत बड़े मुकाम पर जा सकते हैं। तो ये दो नेगेटिविटी जो कि बहुत ज़बरदस्त थी। उसके बाद अगर आप फील करेंगे तो मस्तिष्क रेखा पर भी कुछ लाइंस आपको ऐसे करके नजर आएंगी जो कि बिल्कुल सही नहीं होती। ये परस्पर मानसिक तनाव को इंडिकेट कर रही थी, जो कि मस्तिष्क रेखा पर भी मानसिक तनाव था। इंसान कभी कभार डिस्टर्ब फील करते हैं, कुछ डिस्टर्ब से शुक्र बले भी आपके हथेली पर दिख रही थी, जो कि ये भी कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस को इंडिकेट करती है। वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स को बताती है, या तो विवाह के विलंब से होना या होना ही नहीं, या फिर समस्याएं, इस प्रकार की समस्याओं को इंडिकेट करती है। तो पॉजिटिविटी के साथ साथ इनके हाथ पर नेगेटिविटी भी थी, जहां पर से इनको दिक्कत आया इनके जिंदगी पर। अभी थोड़ा और पॉजिटिविटी पर हम विचार कर लेते हैं, फिर इनके प्रश्नों को सुनेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्नों को सुनेंगे। तो पॉजिटिविटी में ना इनके बहुत जबरदस्त इनके प्लानिटरी कंडीशंस है। देखो शुक्र कितना बढ़िया है, मंगल दोनों बढ़िया है, चंद्रमा बढ़िया है, सन Mercury अच्छी है, बृहस्पति भी ठीक है। तो इंसान के हाथ पर ना पॉजिटिविटी भी अच्छी है, जो कि इनके हथेली भी बड़े गद्देदार है, तो ये भी बहुत ज़बरदस्त पॉजिटिविटी होती है। अपने ज़िंदगी को कंफर्टेबिलिटी के साथ बिताते हैं, कंफर्ट ज़िंदगी पर अच्छा खासा रहता है, इस चीज़ को लेके ये इंडिकेट करती है। और कंफर्टेबल लाइफ ऐसे व्यक्ति एक हज़ार परसेंट बिताते हैं, ना बिताने की तो बात ही नहीं है, ये तो हंड्रेड परसेंट वाली बात है। कंफर्टेबल लाइफ रहती है और कंफर्ट ज़िंदगी पर खासा रहता है, ये श्योर है। तो चलिए ये चीज़ आपने देख लिया, समझ लिया, ये इनकी पॉजिटिविटी थी। अभी इनके प्रश्न पर चलेंगे। गुरुजी आगे की ज़िंदगी पर क्या सफलता मिल सकती है? तो इस प्रश्न को देखने के लिए ना, चूंकि इनकी छियालीस वर्ष की आयु हो गई है, कोई बच्चे तो है नहीं है, अब सफलता मीन्स सफलता चाहिए, अब कोई भी विलंब उचित नहीं है। तो देखिए जहां तक आपकी हथेली मुझे बता रही है, जैसा फिश साइन आपके हाथ पर डेवलप कर रहा है, फिलहाल तो किया नहीं है, लेकिन जैसी खूबसूरत आपकी भाग्य रेखा है, त्रिशूल नुमा आकृति बनी है, तो ये डेफिनेट रूप से आगे की ज़िंदगी पर तरक्की को इंडिकेट करती है। सूर्य पर चतुर्भुज भी आपके 45 वर्ष के बाद था, ट्रायंगल्स भी 45 वर्ष के बाद था, कुछ स्क्वायर्स भी 45 वर्ष के बाद थे, सूर्य रेखा भी 45 वर्ष के बाद ज़्यादा कॉन्फिडेंट मुझे दिख रही है, ज़्यादा सेटिस्फैक्ट्री लग रही है, ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे।
तो इस अवस्था में जातक जिंदगी पर सफल हो सकते हैं। बस वही बात है ना कि एक एज के बाद ना इंसान ट्रस्ट खोने लगते हैं, खुद से भी ट्रस्ट उठने लगता है। तो आप ये मत सोचिए कि आपकी छियालीस वर्ष की आयु हो गई है, आप ये सोचिए कि आपके ज़िंदगी का भी शुरुआत है और आपको बहुत आगे जाना है। जिस दिन आपने ये सोचना शुरू कर दिया, आप ज़िंदगी पर बहुत आगे चले जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा, आप वहाँ पहुँच जाओगे कि लोग देख के बस यही कहेंगे कि वाह क्या बात है। इनके अलावा लोगों के पास और कोई शब्द नहीं रहेंगे आपके तरक्की के एवज में कहने के लिए। चलिए, ये चीज़ आपने देख लिया, तो अपने पर ट्रस्ट रखिए, आप आगे बढ़ सकते हैं। अवस्थाएं बड़ी अच्छी हैं, आपके हाथ के हिसाब से भी कह रहा हूं मैं, बहुत बढ़िया अवस्था है जो कि इस जातक को जिंदगी पर सफल बना सकती है। अभी थोड़ा डिटेल्स में हम अध्ययन कर लेते हैं आपकी जीवन रेखा से कब कौन सी क्या क्या एजेस थे आपके, क्या क्या समस्याएं थी, क्या क्या सुविधाएं थी। तो देखो, बचपन ठीक है, बचपन भी ठीक ठाक रहता है, लेकिन कुछ आपके ट्रायंगल्स थे जो आपकी एजुकेशन पूरे होने की स्थिति को बता रही थी। कुछ एक यवा आकृति थी ग्यारह से सत्रह वर्ष के बीच में कुछ प्रॉब्लम्स रही होंगी। अठारह वर्ष में एक समस्या थी, फिर जीवन रेखा ठीक थी, एक बीसवें साल में थी। बीस के बाद थोड़ा सा इंडिपेंडेंट आप हुए हैं, हालांकि इंडिपेंडेंट तो बचपन से ही हो गए, लेकिन बीस बाईस साल के बाद से इंडिपेंडेंट हुए। एक तरक्की चौबीस वर्ष में थी, एक छब्बीस में थी, एक तीसवें साल में थी, लेकिन फिर भी परस्पर कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आई। एक बत्तीसवें साल में, एक चौंतीसवें में, छत्तीसवें में, फिर भी हल्की हल्की प्रॉब्लम्स आई। छत्तीस के बाद ग्रोथ किया आपने, सैंतीस में, अड़तीस में भी था, चालीस में भी था, बयालीस में, और आपकी तैंतालीस में, चौवालीस में एक दिक्कत, छियालीस में एक दिक्कत, हल्की सैंतालीस में लग रही है, तो यहाँ पर ये शायद अड़तालीस में लग रही है, तो यहाँ पर से उपाय करना जरूरी है। फिर उनचास पचास में बढ़िया तरक्की है लाइफ में, बावन में तरक्की है, पचपन में है, फिर तकरीबन आपके हाँ ये आपके तकरीबन संतावन में है, फिर आपके साठ में है, फिर आपके पैंसठ में आगे भी जीवन रेखा बढ़िया दिख रही है। कम राहु रेखा के साथ जीवन रेखा अच्छी है, मैं क्लियर कर दूं आपको दूसरे पिक से। यहाँ पर से देखिए, यहाँ पर से आपकी जीवन रेखा भी ठीक ठाक मुझे नजर आ रही है, आगे भी ठीक चल रही है। तो लाइफ दीर्घायु है, पचहत्तर प्लस की आयु है, उसमें कोई संदेह नहीं है। तो लाइफ लाइन में विशेष समस्या नहीं है, आपकी ज़िंदगी पर परस्पर तरक्की को इंडिकेट भी कर रही है। आपके उनचास वर्ष के बाद सैंतालीसवें वर्ष में कोई प्रॉब्लम था जो मैंने आपको बताया, बाकी जीवन रेखा ठीक है, इसको लेकर इशू मत करना और टेंशन में भी मत रहना। तो ये इनके जीवन रेखा का था। तो बाकी जो भी आपकी छोटी बड़ी नेगेटिविटी है राहु रेखा के संदर्भ में और भी चीज़ों के संदर्भ में, उसका मैं उपाय दे दूंगा। तो इनके पॉजिटिव नेगेटिव सी अवस्थाएं थे, अभी इनके प्रश्नों पर चलेंगे, वो तो मैंने चल लिया। अभी इनके तरीका हम जनरल एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, स्क्वायरेस्ट पाम है, मध्यम एज का सफलता को पाते हैं, लगभग लगभग प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है। तो ये राजयोग कारक हथेली को बता रही है। जातक की जिंदगी पर कंफर्ट रहता है डेफिनेट रूप से, चूंकि हथेली बड़ी शानदार है, गद्देदार है, अब क्या ही चाहिए जिंदगी पर। उसके बाद देखा जाए आपकी हथेली पर तो गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है। जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से धन जिंदगी पर जरूर से आ जाता है, ना आने की तो बात ही नहीं है।
और उसके बाद देखो तो एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग व्यक्तित्व का अच्छी इच्छा शक्ति, यह आकृति, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन से व्यक्ति महत्वाकांक्षी होते हैं, ज़िंदगी पर बहुत कुछ करना चाहते हैं और कर भी लेते हैं। ज़बरदस्त थंब है तो फिर झुकना इनके डिक्शनरी में नहीं है। ये लोग किसी के समक्ष झुक नहीं सकते क्योंकि इनको झुकना आता ही नहीं, तो झुकने वाली पर्सनैलिटी इनकी है भी नहीं। ये लोग अपना अडिग रख के कार्य करते हैं और ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का भी प्रयास करते हैं। ये भी कंफर्म रूप से आपके तरीके मुझे बता रही है, एकदम कंफर्म। ये चीज़ आपने समझ लिया, जान लिया। अभी चलिए हम आगे चलते हैं। तो यहाँ पर से देखिए समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे व्यक्ति समझदार है। फिंगर के बीच में गैप कम है, थोड़े कंजूस प्रवृत्ति के इंसान हैं आप। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर खड़ी रेखा है, दिल के अच्छे लेकिन थोड़े इंट्रोवर्ट भी हैं, गुस्सा तो आता है आप में, गुस्से में थोड़ा रूड भी हो जाते हैं आप। ये छोटी ये बड़ी इंसान काफ़ी हिम्मती है। सैटर्न फिंगर लंबी काफ़ी मेहनती है आप। सूर्य फिंगर आपकी हिम्मत को इंडिकेट कर रहा है, सन और सैटर्न के अटैचमेंट है। तो व्यक्ति कहीं ना कहीं कोई टैलेंट होता है इनके अंदर जिससे ये धन अर्जन करते हैं लाइफ में। बुद्ध फिंगर लंबी है, फर्स्ट फैलेंज के ऊपर जा रही है, तो कम्युनिकेशन स्किल को बता रही है, जातक अच्छे कम्युनिकेशन के मालिक है। मतलब इन लोगों की वाक्पटुता बड़ी अच्छी होती है, चीज़ों को गहराई के साथ समझते और समझाते भी हैं। एक प्रश्न थे कि किस चीज़ का व्यापार करें, तो देखो चंद्रमा से लोगों से जुड़ा हुआ व्यापार कर लो, खाने पीने का कर लो, बढ़िया रहेगा। प्लॉट से कर लो, जमीन से कर लो, जो आपका प्लॉटिंग का कार्य था उससे कर लो, रियल एस्टेट का कार्य कर लो, बढ़िया रहेगा। तो ये आप कार्य कर सकते हैं, आपके लिए ठीक रहेगा। अभी मैं थोड़ा प्लैनेट्स पर गहनता के साथ विचार करूंगा। जुपिटर का यहाँ से दबाव थोड़ा स्ट्रगल्स को इंडिकेट करता है। स्क्वायर बत्तीस वर्ष के बाद जिंदगी को अच्छा बता रहा था, परोपकारी नेचर है, सेवाभावी है, दूसरे के लिए मदद करने के लिए आप तत्पर रहते हैं और करते भी हैं। बृहस्पति ठीक है एक एज के बाद तो जिंदगी में कंफर्ट रहा ही होगा। बाकी मस्तिष्क रेखा पर परस्पर मानसिक तनाव था, लेकिन कुछ ट्रायंगल्स थी जो नेगेटिविटी को दूर कर रही थी। ये तनाव आपके चालीस साल तक तो थे, आगे भी हल्की हल्की सी है, नॉर्मल है, बाकी इसका उपाय दे दूंगा। और अपने ऊपर नियंत्रण भी रखना है आपको। बाकी आगे की मस्तिष्क रेखा बढ़िया है, हृदय रेखा पर शुरुआती दौर से ठीक थी आपके सोलह से लेके हाँ ये चौदह से लेकर अठारह के बीच में समस्या थी, उसके बाद हृदय रेखा बढ़िया है, इमोशनल है नॉर्मल रूप से, बाकी अच्छी हृदय रेखा है। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं। और कुछ ट्रायंगल्स तो यहाँ भी है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के तंदुरुस्त व्यक्ति हैं आप। अभी हृदय रेखा मस्तिष्क रेखा के बीच में कुछ स्क्वायर्स बढ़िया डेवलप कर रहे थे। भाग्य रेखा भी बढ़िया है छत्तीस वर्ष के बाद ही, तो जहाँ पर से जातक को फल मिलता है, आगे भी भाग्य रेखा ठीक चल रही है। ये फिश नहीं भी बनता है तो भी भाग्य रेखा आपकी अच्छी है। और यहाँ से भी देखो कुछ स्क्वायर जैसी आकृति है, तो छत्तीस स्क्वायर प्रॉपर्टी का योग बना होगा। बाकी राहु रेखा कुछ कुछ तकलीफ भी जिंदगी पर आती रही, इस चीज़ का भी परिचय आपको कराया है। बाकी जिंदगी के लास्ट तक भाग्य रेखा बढ़िया है, नो डाउट अच्छी भाग्य रेखा आपके हाथ पर अवस्थित है, इसमें कोई संदेह नहीं है। यहाँ से भी देखो भाग्य रेखा के ब्रांचेस है जो कि अच्छे हैं, कुछ सूर्य रेखा के भी ब्रांचेस हैं। लाइन ऑफ एजुकेशन बच्चा अच्छा है तो कहीं ना कहीं जातक में बेसिक नॉलेज रहता है। कुछ आपके ट्रायंगल्स यहाँ भी जो पैंतालीसवें वर्ष के बाद सक्रिय हैं, स्क्वायर्स हैं बेसिकली, और ट्रायंगल्स भी हैं जो कि कहीं ना कहीं आपके प्रॉपर्टी का योग को बता रही हैं।
जो जातक को प्रॉपर्टी देता है। सूर्य रेखा भी आगे मुझे अच्छी दिख रही है, जहां पर से पूरी पूर्ण रेखा भी आपके हाथ पर है, प्रॉपर्टी के सुख को बताता है, वो तो इनको मिला। और आगे भी देखो बढ़िया लाइन्स है जो कि इंसान के टैलेंटेड होने का परिचय कराता है। लेकिन यहाँ पर से एक गड़बड़ भी है, जितनी ज़्यादा आपके हाथ पर सूर्य रेखा होगी और अगर पॉजिटिविटी एक जगह पर आश्रित हो जाएगी ना, तो कहीं ना कहीं जातक के अंदर थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस भी डेवलप कर जाता है। इसलिए संतुलित अवस्था हमेशा कारगर होती है, तो ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस आप ना होने दें, इस बात का आप ध्यान रखें। तो ये चीज़ आपने देख लिया, समझ लिया। अभी चलिए हम आगे चलते हैं। यहाँ से भी कुछ लाइन्स आपके हाथ पर बने हैं, ये भी आपके कुछ कुछ तो ट्रायंगल नुमा आकृति थी, कुछ चतुर्भुज नुमा भी थी। दिमाग के बहुत तेज़ है, दिमाग बहुत तेज़ी से कार्य करता है, नो डाउट सन अच्छा है, बुद्धि विवेक से आगे चलते हैं। अभी हम चलिए उस चीज़ पर भी आपको दिखा देते हैं, विचार करा देते हैं दूसरे पिक से। तो देखो सन Mercury भी इनकी अच्छी है, तो कहीं ना कहीं बुद्धि विवेक से आप कार्य करते हैं, खड़ी लाइन से इंसान बहुत तेज़ है। बुद्ध रेखा में थोड़ा स्ट्रेंथ आ जाए तो मज़ेदार अवस्था है, स्टार का भी फल आपकी ज़िंदगी पर आ जाए अगर इसमें स्ट्रेंथ आ जाए तो। पूरी पूर्ण रेखा बढ़िया है जो मैंने बताया, दोनों मंगल अच्छा है, हाईली एनर्जेटिक है आप, चंद्रमा बढ़िया है, पैसे के फ्लो बनी रहेगी, कुछ यात्राएं ज़िंदगी पर बनी रहती है, पर्सनैलिटी अच्छी होती है, चंद्रमा अच्छा हो तो पैसे ही आते हैं ज़िंदगी पर। भाग्य रेखा शुरुआती दौर से बढ़िया थी, एक मेजर चेंज, जब ऐसी भाग्य रेखा बने ना तो आपके अट्ठाईसवें साल के आयु में मेजर चेंज हुआ होगा, उसके बाद छत्तीस के बाद समय बढ़िया रहा होगा आपका। बाकी ज़बरदस्त जीवन रेखा, आयु दीर्घायु आयु को लेकर कोई टिप्पणी नहीं, आयु किसी के हाथ में नहीं है। मंगल रेखा ठीक ठाक है, थोड़े टेंशन के लाइन इंसान थोड़ा सोचते तो हैं। बाकी मंगल अच्छा है, पराक्रमी है, लग्जरी के लाइंस प्रॉपर है, मनी मैनेजमेंट ठीक है, शुक्र बढ़िया था, जिंदगी अच्छी ही बीत जाती है, लेकिन थोड़ी वैवाहिक जिंदगी में प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है। बाद बाकी तो कोई दिक्कत है नहीं। तो ये था इनका का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप प्रश्न में शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।